हरिओम ओम गणेश। karmkand by anand pathak में एक बार पुनः आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। और जैसे अभी कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि से, अर्थात चैत्र माह की कृष्ण प्रतिपदा तिथि से लेकर अमावस्या तक, जो तारीख के अनुसार 24 अप्रैल बुधवार से आरंभ होकर 8 मई बुधवारी अमावस्या तक ये जो दिन होते हैं वो काफी महत्वपूर्ण होते हैं। और खास करके पितृदोष निवारण के लिए, पितरों की शांति हेतु, जन्म कुंडली में स्थित कोई भी ग्रहों की शांति हेतु, ग्रहों के मंत्र जाप हेतु ये जो दिन होते हैं तिथि के अनुसार 15 दिन, वो बहुत ही उपयुक्त होते हैं और इसका अवश्य सभी को लाभ लेना चाहिए। अब वो होता क्या है, आज इस विषय और वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आया हो, लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके घंटी का चिन्ह दबाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अब ये जो मैंने आपको तारीख बताई, अमावस्यांत चैत्र कृष्ण प्रतिपदा से लेकर अमावस्या तक, जो शुरुआत में जैसे मैंने बोला वो, ये जो 15 दिन होते हैं वो पितृपक्ष कहलाता है। अब ध्यान से सुनिएगा, जो भाद्रपद माह के श्राद्ध पक्ष, उसे भी जो पितृपक्ष कहते हैं, मैं वहां उस विषय की बात नहीं कर रहा हूं ताकि कोई कंफ्यूज भी ना हो और शायद मेरे शब्दों के ऊपर फिर टीका टिप्पणी भी ना करे, मैं उसकी परवाह फिर भी नहीं करता। लेकिन मैं खास करके कहना चाहता हूं, कार्तिक माह के पिछले अर्थात कृष्ण पक्ष के 15 दिन, चैत्र माह के पिछले अर्थात कृष्ण पक्ष के 15 दिन और भाद्रपद माह के जो 15 दिन होते हैं, यह पितरों की शांति हेतु, पितरों को मोक्ष दिलाने हेतु और पितरों को प्रसन्न करने हेतु, उसके अलावा नवग्रह से जुड़े कोई भी कुंडली में दोष हो उनकी शांति के लिए ये जो 15 दिन होते हैं वो बहुत ही अति आवश्यक महत्वपूर्ण होते हैं। और इसीलिए इस बार जो आरंभ हो रहा है वह बुधवार प्रतिपदा से कृष्ण पक्ष की तिथि से आरंभ होगा और बुधवारी अमावस्या के दिन यह पूर्ण होने वाला है। अब इसमें करे क्या, पितरों की गति के लिए, पितरों की शांति के लिए, पितृ को कैसे, पितरों को कैसे प्रसन्न किया जा सके, ध्यान से सुनिएगा। अब अगर आपकी कुंडली में पितृदोष है, अब वो कैसे पता चलेगा, तो मैंने इस विषय पर बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, फिर भी मैं कुछ कुछ चीजें आपको बता दूं। अगर आपकी जन्म कुंडली में शनि केतु की युति है और डिग्री वाइज काफी नजदीक है, जैसे शनि मान लीजिए 10-12 डिग्री का है, ये उदाहरण के तौर पे मैं कह रहा हूँ, शनि अगर 10-12 डिग्री का है, साथ में अगर केतु है तो केतु की भी डिग्री मान के चलिए कि 10, 12, 15, मतलब जो एक लंबा अंतर होता है कि अगर शनि एक डिग्री का है, केतु उन्नीस डिग्री का है, तो उस दोष की कोई पितृदोष या श्रापित दोष की उसे संज्ञा नहीं दे सकते क्योंकि बहुत लंबा अंतर है। लेकिन बहुत ही नॉर्मल सा कम सा अंतर है, शनि केतु की युति हो, शनि राहु की युति हो, राहु चंद्र की युति हो या केतु चंद्र चंद्र केतु की युति हो, या फिर मंगल केतु की युति हो, मंगल राहु की युति हो, सिर्फ चंद्र अकेला होकर केमद्रुम दोष आदि बने, तो ऐसे जो दोष कुंडली में होते हैं वह कहलाता है पितृदोष। उसके अलावा उसके जो लक्षण होते हैं, घर में क्लेश रहना, घर में आकस्मिक बीमारियां आ जाना, घर में लक्ष्मी कभी टिकती ही ना हो, दुख दरिद्रता आदि होना, घर में जैसे अनएक्सपेक्टेड चीजें बार बार हो जाना, ये सारी जो चीजें होती है वह पितृदोष की निशानी है। अब ऐसे निवारण के लिए ये पंद्रह दिन है वो अमृत समान साबित हो गए। सबसे पहला उपाय है नारायणबलि करवानी चाहिए। दूसरा उपाय है कि अगर परिवार बहुत ज्यादा पीड़ित है, एक प्रकार का शाप भुगत रहा है, ग्रहण भुगत रहा है और मानसिक अशांति, बीमारियां, दुख, क्लेश, दरिद्रता, छोटी आयु में मृत्यु हो जाना, आकस्मिक मृत्यु हो जाना, एक्सीडेंटली जो सारी चीजें घर में होना जो कभी सोची ना हो वो होना, अगर ऐसी सारी चीजें होती है, बड़ी समस्या है, तो पंचबलि करवाना सबसे श्रेष्ठ रहेगा। और पंचबलि में क्या होता है, जैसे मैंने एक विषय में बताया था, नागबलि, नारायणबलि, भूत बलि, प्रेत बलि, काक बलि, ये पांच बलि होती है जो कम से कम ढाई से तीन दिन तक चलती है। ये पंचबलि हो गई। अब ये तो हो गया विधान। अब आप अपने आप घर पे क्या कर सकते हो, तो सबसे पहला उपाय Ruchi Muni krit pitru stotra, जो हमारे वीडियो में आपको बहुत समय से बताया है और कभी-कभी मैं सजेस्ट भी करता हूं, तो भले ही आप हर रोज ना कर पाए, लेकिन ये जो पंद्रह दिन है उसमें अवश्य ही जितने अधिक पाठ हो सके उतना प्रयत्न कीजिएगा। सबसे पहला जो अगर आप चाहे तो प्रातः काल में पाठ कीजिए, दूसरा आप चाहे तो मध्याह्न काल में पाठ कीजिए और तीसरा आप चाहे तो सायं काल में, अर्थात दिन में तीन समय में या तीन कालों में तीन पाठ करेंगे तो बहुत उत्तम फल मिलेगा। कम से कम एक पाठ भी किसी भी काल में करोगे तो भी पितर प्रसन्न होगे। ये अनुभवित है, अद्भुत है और पितरों ने स्वयं प्रसन्न होकर विभिन्न प्रकार के वरदान दिए थे इस स्तोत्र के पश्चात। दूसरा जो पितरों का एक मंत्र है जो केवल तीन बार बोलने मात्र से भी पितर प्रसन्न हो जाते हैं, जो जिसके ऊपर हमने वीडियो बनाया हुआ है, क्योंकि मैं सारी चीजें अगेन एंड अगेन रिपीट नहीं करना चाहता। जो मंत्र है देवताभ्यश्च पितृभ्यश्च वो वाला है, मैं इन सभी वीडियो की लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप चाहे तो उसका नित्य लाभ ले सकते हैं। ये दूसरा है उपाय। तीसरा, बृहत धर्म पुराण का एक और पितृस्तोत्र है, उसका भी पाठ करने से अवश्य ही पितर बहुत प्रसन्न होते हैं। चौथा उपाय, उत्तम उपाय, श्रेष्ठ उपाय, श्री विष्णु सहस्र का पाठ करना चाहिए। ये करने से अवश्य ही पितर प्रसन्न होते हैं, निसंदेह, इसमें कोई शंका नहीं रखनी चाहिए। अब ये चार विधि विधान के उपाय मैंने आपको बताए। अब इसके अलावा इन पंद्रह दिनों में हर रोज आप प्रातः काल सुबह जितना अर्ली हो सके, जितना आप सुबह अर्ली उठकर यह कार्य कर सके, और वो कौन सा कार्य है? पीपल के पेड़ में जल अर्पण करना। सिंपल तरीके से कलश में जल लीजिए, जल में कुछ भी मिश्रित नहीं करना है, सिंपल ही रखिए। पीपल के पेड़ के अंदर वो जल अर्पण कीजिए, सात बार प्रदक्षिणा कीजिए और पीपल के पेड़ को प्रार्थना कीजिए और बोलिए सत्ताईस बार ओम मम सर्व पितृ मनः कामना सिद्ध कुरु कुरु स्वाहा, या फिर ओम सर्व पितृ मम मनः कामना सिद्ध कुरु कुरु स्वाहा। ये मंत्र आप सत्ताईस बार दोनों में से कोई भी एक बोल सकते हो। ये पीपल के पेड़ के नीचे ये पंद्रह दिन तक कंटिन्यू करना है। दूसरा उपाय कि पीपल के पेड़ के नीचे ही आप चाहे तो इस प्रयोग के दौरान आप गौ माता के घी का दीपक प्रज्वलित कर सकते हो पितरों की गति हेतु। अब इसके अलावा और अन्य उपाय जैसे बताए तो जैसे गरीबों को आप अपनी यथाशक्ति अनुसार दान कर सकते हैं, किसी भी अपने ब्रह्म देवता को या आपके जो पंडित जी है जो आपके वहाँ डेली रूटीन में पूजा पाठ आदि करने आते हैं उनको आप अपनी शक्ति अनुसार कोई भी दान आदि कर सकते हो। अब इसके अलावा अन्य उपाय, पशु पंछियों को चारा खिलाए या दाने खिलाए, मछलियों को उनका जो खाना होता है वह खिलाइए, कुत्तों को भोजन करवाए, ये जो सारी क्रियाएं हैं वह सर्वोत्तम मानी गई है। और इसके अलावा जैसे ये पंद्रह दिन है, इन पंद्रह दिनों में विष्णु सहस्त्र के एक हजार जो नामावली है उन नामावली से या तो सफेद तिल से या केवल गौ माता के घी से आप यज्ञ कर सकते हो। और ये पंद्रह दिन जो होते हैं वह पितरों की गति हेतु, पितरों को प्रसन्न करने के लिए सबसे उत्तम है। अब ये हो गया पितरों से संबंधित कार्य। इसके अलावा जैसे मैंने कहा ना कि कुंडली में कोई भी अन्य दोष हो, कालसर्प दोष हो, कोई और दोष है, कोई और योग का कोई बंधन है, दिक्कत है, प्रॉब्लम है, तो वो भी इन पंद्रह दिनों में अवश्य शांति, जप, मंत्र पाठ आदि आपको करना चाहिए। ये पंद्रह दिन स्पेशल इसी के लिए होते हैं और इसीलिए मैंने शुरुआत में जो शब्द का प्रयोग किया वह कहलाता है पितृपक्ष। ये था आज का विशेष एक वीडियो और विषय। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आए, लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटी का चिन्ह दबाइएगा। बहुत जल्द मिलते हैं नए विषय और वीडियो के साथ, तब तक आप देखते रहिए कर्मकांड बाय आनंद पाठक मेरे साथ। ओम गणेश, हर हर महादेव, जय सिया राम।